नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो बहुत सारे भाई हमारे ऐसे हैं जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन तो करना चाहते हैं, लेकिन ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने के लिए उनके पास कोई अकाउंट ही नहीं है। अगर अकाउंट है तो मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, अगर मोबाइल नंबर लिंक है तो फिर एटीएम कार्ड नहीं है ताकि वो यूपीआई पिन बना सकें। तो बहुत सारी समस्याएं हैं जिसकी वजह से वो जो है ऑनलाइन ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते हैं। लेकिन इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास कोई अकाउंट भी नहीं है, अगर अकाउंट है, मोबाइल नंबर लिंक नहीं है आपके अकाउंट से, या आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है, फिर भी आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन किसी को कर पाएंगे और आप रिसीव भी कर पाएंगे अगर कोई आपको पेमेंट करता है तो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो video के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके चैनल को कर लें सब्सक्राइब, ताकि ऐसी जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। तो मैं इस video के अंदर आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास कोई भी बैंक नहीं है, अगर है भी तो उसमें मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, एटीएम कार्ड नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप बड़ी ही आसानी से online payment किसी को कर पाएंगे और रिसीव भी कर पाएंगे। तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। मैं आ गया हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और प्ले स्टोर के सर्च बार में आपको टाइप करना है Airtel thanks और सर्च कर देना है। इसके बाद में आपको Airtel thanks app नज़र आएगा, आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। तो मैं पहले से ही इंस्टॉल किए हुए हूँ, तो मैं करता हूँ इसको ओपन। ओपन करते ही यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, तो मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर दे देता हूँ। मोबाइल नंबर देने के बाद में आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करते ही आपके पास एक वन टाइम पासवर्ड आएगा। अगर आपका सिम इसी मोबाइल में पड़ा हुआ है जिससे आप रजिस्टर कर रहे हो तो ऑटोमेटिक जो है ले लिया जाएगा। अगर दूसरे मोबाइल में पड़ा हुआ है सिम तो आपको मैनुअली डालना होगा। तो मैं यहाँ पर वेट करता हूँ ओटीपी का। ओटीपी डालने के बाद में आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं लॉगिन पर क्लिक कर दिया है। अब देखिए आप जो है यहाँ पर अपना नाम देना है ओटीपी डालने के बाद में। तो यहाँ मैं अपना नाम दे देता हूँ। नाम देने के बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने इंग्लिश कर लिया है। अब यहाँ आप इसको स्किप कर सकते हो, ऊपर कॉर्नर में से मैं इसको स्किप करता हूँ और यहाँ से लीव कर देता हूँ। इसके बाद में आप Airtel thanks app के डैशबोर्ड पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा है गेट वॉलेट, तो आपको गेट वॉलेट पर क्लिक करना है।
गेट वॉलेट पर क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन जो है आपको डालनी है जिससे आपका वॉलेट जो है क्रिएट हो सके। तो वॉलेट बनाने के लिए आपको ये कॉलम जो है फिलअप करने होंगे। तो मैं भर देता हूँ सारे कॉलम। और लास्ट नेम भरने के बाद में आपको डेट ऑफ बर्थ भरना है, ईमेल आईडी भरनी है, पिन कोड भरना है और यहाँ से आपको डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेना है जो भी आप केवाईसी के रूप में लगाना चाहते हो। तो मैंने यहाँ से वोटर आईडी सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट नंबर डाल देना है, वोटर आईडी नंबर। अगर आधार कार्ड आप चुन रहे हो तो आधार कार्ड नंबर आपको डाल देना है और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पर अपना वोटर आईडी संख्या डाल दी है और नीचे मैं कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। थोड़ी प्रोसेसिंग होगी और यहाँ पर आपको एक एम पिन सेट करना है चार अंक का। तो यहाँ पर आपको पहले एम पिन डालना है, तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ कोई भी एम पिन और फिर से आपको कन्फर्म एम पिन डालना है। एम पिन सेट करने के बाद में आपको राइट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर एक ओटीपी आएगा और ओटीपी डाल करके आपको कंफर्म कर देना है। तो अभी मैं ओटीपी का इंतज़ार करता हूँ और तो हमने ओटीपी डाल दिया है। अब यहाँ पर हमारा जो है वॉलेट बन चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्ग्रेचुलेशंस रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल और नीचे आपको एक्सप्लोर पर क्लिक कर देना है। तो देखिए हम आ चुके हैं डैशबोर्ड पर और ऊपर लिखा हुआ है Airtelpaymentbank और नीचे यहाँ पर वॉलेट दिखा रहा है और इधर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपकी यूपीआई आईडी दिखा रहा है। आप चाहो तो इस यूपीआई आईडी से कोई दूसरा अकाउंट यहाँ से लिंक भी कर सकते हो। और इसके बाद में यहाँ पर आपको एक एटीएम कार्ड मिल जाता है, यानी वर्चुअल एटीएम कार्ड, जिसकी मदद से आप कोई भी online payment कर सकते हो। जिससे जैसे आप अन्य कार्डों से पेमेंट करते हो उसी तरह आप इस कार्ड से भी online payment कर सकते हो। <clears throat> अब देखिए यहाँ पर वॉलेट में ज़ीरो दिखा रहा है, तो आपको इसमें Mani load करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको जाना है व्यू प्रोफाइल में। व्यू प्रोफाइल में जाने के बाद में आपको जाना है माई अकाउंट सेटिंग में। अकाउंट सेटिंग में जाने के बाद में अब देखिए यहाँ पर आ रहा है Airtelpaymentbank, तो यहाँ पर आ रहा है ऐड मनी, तो आपको ऐड मनी पर क्लिक कर देना है और फिर से आपको नीचे ऐड मनी पर क्लिक करना है। नीचे लिख रहा है ऐड मनी, तो मैं फिर से ऐड मनी पर क्लिक करता हूँ और जितना ऐड करना चाहते हो आप इसमें बैलेंस वो यहाँ से आप कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ एक रुपये भर रहा हूँ और नीचे राइट पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में अब देखिए यहाँ पर किससे आप ऐड करना चाहते हो, चाहे तो आप यूपीआई की मदद से कर सकते हो, एटीएम कार्ड की मदद से कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर यूपीआई की मदद से यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ, तो मैं करता हूँ फ़ोनपे की मदद से। तो आप किसी फैमिली मेम्बर या फ्रेंड के फ़ोनपे से इसमें पैसा जो है लोड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर आपको लोड करके दिखा रहा हूँ, एक रुपये जो है मैं लोड करता हूँ। <clears throat> तो मैं फ़ोनपे से कर रहा हूँ। तो आप किसी भी गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम किसी से भी कर सकते हो इसमें Mani load. तो मैं यहाँ पर Mani load कर देता हूँ।
तो मैं यहाँ डाल देता हूँ अपना एम पिन और मैंने यहाँ पर देखिए पेमेंट जो है प्रोसीड सक्सेसफुल हो चुका है। अब देखते हैं हम हमारे wallet में क्रेडिट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पर प्रोसेसिंग पेमेंट, थोड़ा सा हम वेट करेंगे। पेमेंट हमारा हो चुका है। अब देखिए हमारे wallet में जो है एक रुपये यहाँ पर लोड हो चुका है। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। सो बैलेंस में जाएंगे आप और यहाँ पर मैं एक, एक बार रिफ़्रेश कर देता हूँ इसको। अभी यहाँ पर शो नहीं हुआ है तो मैं फिर से एक बार रिफ़्रेश करता हूँ। पेमेंट हमारा हो चुका है। तो अभी कितनी देर में यहाँ पर आ, शो होगा तो मैं अभी थोड़ा सा वेट करता हूँ। तो देखिए हमारा जो एक रुपया है यहाँ पर आ चुका है। तो इस wallet में आप जो है Mani load कर लें, जितना आप चाहो उतना कर सकते हो। और जब भी आप पेमेंट करोगे तो इसी wallet से आपका पैसा कटेगा। रिचार्ज करोगे तब भी यहीं से कटेगा और आपको कोई पेमेंट करेगा तो इसी wallet में आके रिसीव हो जाएगा। तो ये ऐप इतना अच्छा है, इसमें आपको कोई bank account की ज़रूरत नहीं है। आप wallet की मदद से किसी को भी पेमेंट कर सकते हो, पेमेंट रिसीव कर सकते हो। तो इस ऐप की मदद से आप Airtel payment bank में एक सेविंग अकाउंट भी ओपन कर सकते हो और उस सेविंग अकाउंट को फिर आप किसी भी यूपीआई wallet में यूज़ कर सकते हो, जैसा कि फ़ोनपे, गूगल पे, अमेजन पे, किसी में भी आप उसको लिंक करके आप उस एटीएम कार्ड की मदद से, जो वर्चुअल एटीएम कार्ड था उसकी मदद से आप पिन जनरेट कर सकते हो। तो ये जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो video को लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और video को शेयर भी कर दें ताकि और भी भाई लोग इस ऐप का जो है लाभ उठा सकें। तो फिर मिलूंगा किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।